हेलो गाइस, आप सभी को खोज चैनल की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। आज खोज चैनल आप सभी के लिए सत्य घटना पर आधारित सच्ची कहानी लाया है। यह घटना श्री हनुमान गढ़ी मंदिर अयोध्या की है, जिसमें एक बार फिर भगवान ने चमत्कार दिखाया है। प्रभु तो प्रभु हैं ही, बिना उनके आदेश के जब पत्ता नहीं हिलता तो क्या बम फट सकता है। तो दोस्तों, चलते हैं मार्मिक दृष्टांत की तरफ। घटना सन उन्नीस सौ अट्ठानबे की है। कोई बवाल न हो जाए इसलिए इसे मीडिया से दूर रखा गया। तो दोस्तों, मंदिर परिसर में लगे ठंडी पानी की मशीन के पास बैठा एक छोटा सा बानर मुंह में दो बिजली के तारों को लिए चबा रहा था, मानो कोई फल हो। पूरा मंदिर खाली करा लिया गया था। एक एक श्रद्धालु और एक एक दर्शनार्थी, केवल पुलिस बल और बम निरोधक दस्ता वहां उस समय हनुमानगढ़ी मंदिर के भीतर था और वे सभी के सभी उस छोटे से वानर को बिजली का तार चबाते हुए देख रहे थे। पर मंदिर पूरा खाली क्यों था और पुलिस के साथ बम निरोधक दस्ता वहां क्या कर रहा था, इसे थोड़े से विस्तार से बता रहा हूं, क्योंकि उन्नीस सौ अट्ठानबे में घटी ये सत्य घटना आज तक किसी अखबार या न्यूज़ चैनल में ये घटना दिखाई नहीं गई। अयोध्या के अति संवेदनशील होने के कारण साल उन्नीस सौ अट्ठानबे में करीब 20 किलो आरडीएक्स अयोध्या में आने की खबर उत्तर प्रदेश के एसटीएफ यानी विशेष पुलिस दस्ते को लगी थी, जिसमें से अधिकांशतः आरडीएक्स को समय रहते पुलिस की मुस्तैदी से जब्त कर लिया गया था और अयोध्या में किसी प्रकार का धमाका नहीं हुआ। परंतु एक आतंकी बम निरोधक दस्ते का भेष बना करके अयोध्या के सबसे प्राचीन हनुमानगढ़ी मंदिर में घुस गया और उसने टाइमर सेट करके वहां ठंडे पानी की मशीन में बम लगा दिया। जब तक पुलिस ने उसे बाहर भागते समय पकड़ा और पूछताछ शुरू की, तब तक केवल एक मिनट का समय शेष रह गया था। मंदिर में बम के विस्फोट के लिए ऐसा उस आतंकी ने स्वयं बताया था। तुरंत पूरा का पूरा पुलिस बल, जिसका नेतृत्व इंस्पेक्टर अविनाश मिश्रा कर रहे थे, मंदिर में घुसे और वो टाइम बम को खोजने लगे। मंदिर का हर एक कोना, हर एक गलियारा छान मारा, पर बम जैसा कोई भी किसी को दिखाई नहीं दे रहा था कि तभी सबने देखा मंदिर के प्रांगण में बने ठंडे पानी की मशीन के पास एक छोटा वानर बैठ करके अपने हाथों में दो तार के लिए उनसे खेल रहा था।
और मुंह में लेकर चबाए जा रहा था, जैसे कुछ काट रहा हो। पुलिस को अंदेशा हो गया कि हो न हो इसी मशीन में बम फिट किया गया है। उन्होंने उस बानर के मुंह से तार छुड़ाने के लिए केले उसके ओर फेंक दिए और केला जैसे ही उस बानर की तरफ फेंका गया वैसे ही वो तार छोड़ करके बिना केले के लिए वहां से उतरकर चला गया और केला भी नहीं खाया। यूं कहूं लुप्त हो गया। तुरंत ही बम निरोधक दस्ता वहां बुलाया गया और जैसे ही मशीन खोली गई उसमें से एक टाइमर सेट किया गया, बम पाया गया। दोस्तों, सर इस बम को तो डिफ्यूज नष्ट किया जा चुका है। ये देखिए, टाइमर तीन सेकंड पर रुक चुका है। उस छोटे से बंदर ने तार काट करके बम को फटने से रोक दिया है। बड़े उत्साह के साथ बम निरोधक दस्ते के उस सिपाही ने सूचना दी और कुछ ही देर में सारे पुलिस बल ने हनुमानगढ़ी मंदिर के शिखर पर वही छोटे से बंदर को देखा जो शिखर के कलश को सहला रहा था। मित्रों, आप ही बताइए, वो छोटा सा वानर था या फिर भक्त श्री हनुमान जी महाराज संसार से कुछ कह रहे थे? निश्चित ही वो हनुमान बाबा थे और वो ये डंके की चोट पर सारे संसार को बता रहे थे कि अवध मेरे प्रभु श्री राम की है और इसकी ओर जब जब संकट आएगा तब तब एक वानर आकर इस अवध की रक्षा करेगा। अपने प्रभु की परम प्रिय नगरी पर आंच भी नहीं आने देगा। हनुमान जी महाराज की जय। तो दोस्तों, कृपया खोज चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करके अपना आशीर्वाद दें। धन्यवाद।